नमस्कार, स्वागत है आप सभी का खबर दिनभर में। मैं हूं आपके साथ SuneelChauhan। अब होते हैं रूबरू आज की महत्वपूर्ण खबरों के साथ। यौन शोषण के आरोपों पर रेसलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया के अध्यक्ष बृजभूषण शरण सिंह पर दिल्ली पुलिस केस दर्ज करेगी। दिल्ली पुलिस ने शुक्रवार को सुप्रीम कोर्ट में बयान दिया है। इक्कीस अप्रैल को एक नाबालिग समेत सात महिला रेसलर से बृजभूषण के खिलाफ यौन शोषण की शिकायत की थी। केस ना दर्ज होने पर रेसलर्स ने सुप्रीम कोर्ट में याचिका दाखिल की। वहीं बजरंग पूनिया समेत सभी पहलवानों ने बृजभूषण को तुरंत जेल में डालने की मांग की। साथ ही कहा कि उन्हें जेल में नहीं डाला जाएगा तब तक हम यहां से नहीं उठेंगे। वह कह रहे हैं कि खिलाड़ियों ने कोई सबूत नहीं दिया, अगर सबूत नहीं दिया होता तो supreme court F I R का आदेश नहीं देता।
इन बेटियों ने देश के गौरव को बढ़ाया है। ऐसी सात हमारी बेटी, ऐसी हमारी सात बहनें देश की ओलंपिक, कॉमनवेल्थ, एशियाई खेलों की अगर सबसे ज्यादा मेडल देश की झोली में किसी ने भरना काम किया तो इन खिलाड़ियों ने किया। देश के अस्सी प्रतिशत ओलंपिक मेडल यहां बैठे हैं धरने पे, और उनके कहने से भी एक ऐसे हिस्ट्री शीटर जिसके ऊपर इतने मुकदमों की लिस्ट हो, उन और दो ओलंपिक गोल्ड मेडल लिस्ट ने भी इनके पक्ष में एक कहा है। तो यानी कि क्या कारण है, क्या मजबूरी है, क्या व्यवस्था है, सरकार बताए।
इनको मालूम है बात कि यहां पे बैठने के बाद कई षड्यंत्र इनके खिलाफ किए जाएंगे, कई तरीके से इनको दबाने की कोशिश की जाएगी, इनके करियर को खत्म करने की कोशिश की जाएगी, ये सबको मालूम है। उसके बावजूद ये भाई और बहन हमारे यहां बैठे हैं और जिस तरीके के लोग जिनकी शिकायत इन लोगों ने की है, ये देश का कानून है, कोई भीख नहीं मांग रहे हैं, ये देश का कानून है कि अगर कोई इस तरीके की शिकायत करती है, महिला यौन शोषण की शिकायत करती है, मोलेस्टेशन की शिकायत करती है, तो कानून है कि तुरंत उसी समय मुकदमा दर्ज होगा। ये कानून है देश का। उसके बावजूद ये कई महीनों से अगर अपनी बात कह रही है तो इसका मतलब ये है कि देश की सरकार आज बलात्कारियों के साथ खड़ी हो गई। ये बहुत दुख की बात है हमारे लिए। पूरी की पूरी सरकार उनके लिए बचाव करने की कोशिश कर रही है, हम इन बहनों के साथ हैं।
दिल्ली पुलिस पे हमें अभी भी ट्रस्ट नहीं है, क्योंकि वो कोई भी क्योंकि हम छः दिन से यहाँ बैठे हैं तो एफ I R करने में उन्होंने इतना टाइम लगा दिया है, तो वो ट्रस्ट जो बिल्ड होना चाहिए तो वो उन्होंने पहले ही हमारा तोड़ दिया है और वो लूज एफ I R कर सकते हैं, इसका भी हमें अंदेशा है। तो जो भी जो कार्रवाई दिल्ली पुलिस करेगी, जितना देखते हैं अभी क्या करेंगे और क्या नहीं करेंगे, उसके ऊपर ही हमारा नेक्स्ट डिसीजन रहेगा। लेकिन हमारा अभी भी यही फैसला है कि उनको जेल में डाला जाए। मेरा प्रधानमंत्री जी से नैतिकता के आधार पर एक अपील है कि उनको हर एक पद से हटाया जाए, जो वो सांसद हैं, चाहे वो रेसलिंग फेडरेशन को संभाल रहे हैं, क्योंकि जब तक वो उस पद पर रहेंगे वो उस पद का गलत यूज करेंगे, जांच को प्रभावित करेंगे और हम निष्पक्ष जांच चाहते हैं। सुप्रीम कोर्ट पर मैं पूरा विश्वास है।
अनुराग ठाकुर जी ने हमारे फोन ही नहीं उठाए, कहाँ जाते हैं हम? उनके अधिकारी बोल रहे थे कि साहब अभी बिजी हैं। हमने तो बहुत बार ट्राई किया उनको कॉल करने के लिए और वो बोल रहे कि हम बारह घंटे खिलाड़ियों से मिले थे। उनको पूछिए बारह घंटे में आप कितने मिनट खिलाड़ियों से मिले थे? अगर हम टोटल टाइम निकालें तो बारह मिनट मिले होंगे वो खिलाड़ियों से। और रही कमेटी की महिलाओं की बात, उनमें आपस में लड़ाई चल रही है, वो आपसी जो मतभेद है उनमें, तो वो क्या खिलाड़ियों के साथ उन्होंने सारे सवाल ऊपर नीचे करके खिलाड़ियों के सोर्सेज के हिसाब से निकाल, सोर्सेज के सहारे से उनको निकाल दिया कि खिलाड़ियों ने कोई सबूत ही नहीं दिया। अगर खिलाड़ियों ने सबूत नहीं दिया तो आज सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दिया दिल्ली पुलिस को कि एफ I R की जानी चाहिए।
सुप्रीम कोर्ट ने शुक्रवार को हेट स्पीच के मामलों में राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को तत्काल एक्शन लेने का निर्देश दिया। कोर्ट ने कहा कि जब भी कोई नफरत फैलाने वाला भाषण देता है तो सरकारें बिना किसी शिकायत के एफ I R दर्ज करें। हेट स्पीच से जुड़े मामलों में केस दर्ज करने में देरी होने पर इसे अदालत की अवमानना माना जाएगा। मामले में अगली सुनवाई बारह मई को होगी। कोर्ट ने कहा कि ऐसे मामलों में कार्रवाई करते हुए बयान देने वालों के धर्म की परवाह नहीं करनी चाहिए। इसी तरह धर्मनिरपेक्ष देश की अवधारणा को जिंदा रखा जा सकता है। कोर्ट ने अपने दो हज़ार बाईस के आदेश का दायरा बढ़ाते हुए राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को ये निर्देश दिए हैं। इससे पहले सुप्रीम कोर्ट ने सिर्फ यू पी, दिल्ली और उत्तराखंड सरकार को ये आदेश दिया था। बी जे पी में सेंधमारी का सिलसिला लगातार जारी है। निकाय चुनाव से ठीक पहले शिवपाल के करीबी अजय त्रिपाठी बी जे पी में शामिल हो गए हैं। अजय त्रिपाठी प्रसपा के प्रमुख महासचिव रह चुके हैं, जिन्होंने शिवपाल की परिवर्तन यात्रा संभाली थी। आइए देखते हैं स्पेशल रिपोर्ट।
U P में चुनावी मौसम में हर तरह के रंग देखने को मिल रहे हैं। बीजेपी अपने धुआंधार प्रचार के साथ जनता में विश्वास तो बना रही है, साथ ही विपक्ष के नेताओं को अपने पाले में लाकर अपने आप को मजबूत कर रही है। बीजेपी का धुआंधार प्रचार कहीं ना कहीं बीजेपी के लिए मजबूती तो बन रहा है, साथ ही विपक्ष की नैया को डगमगा रही है। इस चुनावी वैतरणी में विपक्ष अपनी जीत की बात तो कर रहा है, लेकिन धरातल पर दिख रहे हालात और विपक्ष के लचीले व्यवहार को देखते हुए जनता में विश्वास कम दिखाई दे रहा है। जहां विपक्ष के नेता अखिलेश यादव से निकाय चुनाव के प्रचार के लिए एक मई से लखनऊ की मेट्रो में शुरुआत करेंगे, वहीं दो मई को अखिलेश यादव लखनऊ में रोड शो करेंगे। वहीं विपक्ष के नेताओं का बीजेपी में आना बीजेपी को मन की मन जीत की उम्मीद दिखा रहा है। मसला वोट बैंक की ताकत से जो जुड़ा है, तो क्या वाकई में बीजेपी की रणनीति से विपक्ष खोखला हो रहा है? निकाय के चुनाव का गणित इस तरह से बीजेपी के पक्ष में जा सकता है। सवाल इस बात का उठता है कि इस निकाय की महासमर में बीजेपी और पार्टियों को टक्कर देना मुश्किल पड़ जाएगा। आलम यह है कि मायावती पहले से ही सियासी बिसात पर सत्रह निगमों में से ग्यारह पर मुस्लिम प्रत्याशियों को रण में उतारकर अखिलेश की साइकिल को पंचर करने का मन बना चुकी हैं। तो वहीं दूसरी तरफ सीएम योगी हैं, जो मन में जीत की उम्मीद लिए गाजियाबाद से लेकर गाजीपुर तक सियासी सफर पर निकले हुए हैं।
एक तरफ ये टूरिज्म देश और दुनिया को आकर्षित करेगा और दूसरी ओर जब छोटी काशी के रूप में विख्यात गोला गोकर्णनाथ धाम का कॉरिडोर का निर्माण कार्य पूरा होगा, भाइयों बहनों, स्वर्गीय अरविंद गिरी जी को भी श्रद्धांजलि होगी और साथ साथ लखीमपुर खीरी के बारे में लोग और भी जानने को उत्सुक होंगे। काशी में काशी विश्वनाथ धाम का कायाकल्प हो गया है और अयोध्या में भगवान राम का भव्य मंदिर का निर्माण कार्य भी युद्ध स्तर पर चल रहा है।
अब सवाल ये खड़ा होता है कि अगर इस तरह बीजेपी सेंधमारी कर अपने किले को मजबूत करने में जुटी रही तो विपक्ष बीजेपी की रणनीति को कैसे मात देगा। Bureau report, India Voice, Lucknow. Jharkhand की आवाम को हेमंत की सरकार ने एयर एम्बुलेंस की सौगात दी है, जिससे आप आपात स्थिति में गंभीर रूप से बीमारी के शिकार मरीज को देश के बेहतर से बेहतर अस्पताल तक पहुंचाना आसान होगा। सरकार का दावा है कि किराया किफायती रखा गया है, लेकिन रिपोर्ट्स के मुताबिक एयर एम्बुलेंस का सबसे कम किराया तीन लाख है। ऐसे में सवाल यह है कि आखिर ये किराया झारखंड जैसे गरीब राज्य के लिए कैसे किफायती है। देखिए हमारी ये स्पेशल रिपोर्ट।
झारखंड की जर्जर स्वास्थ्य व्यवस्था को दुरुस्त करने के लिए प्रदेश की हेमंत सरकार ने भी कमर कसने का दावा किया है। प्रदेश के दूर दराज के इलाकों में स्वास्थ्य व्यवस्थाएं पहुंच सके, मरीजों को स्वास्थ्य लाभ मिल सके, इसके लिए सरकार की तरफ से एयर एम्बुलेंस सेवा का शुभारंभ किया गया। रांची के बिरसा मुंडा एयरपोर्ट पर सी एम हेमंत सोरेन ने इस एयर एम्बुलेंस का शुभारंभ किया। आपको बता दें, प्रदेश के मुख्य शहरों में ये सुविधा चौबीस घंटे मुहैया रहने का दावा है। इसमें रांची, देवघर, दुमका, बोकारो, गिरिडीह, जमशेदपुर समेत कई जिले शामिल हैं। एयर एम्बुलेंस की सुविधा को सरकार अपनी बड़ी उपलब्धि के तौर पर देख रही है और दावा कर रही है कि प्रदेश की स्वास्थ्य व्यवस्थाओं को पटरी पर लाने में मील का पत्थर साबित होगी।
हमारी माननीय मुख्यमंत्री जी की सोच बहुत एडवांस है और हम एडवांस प्लानिंग की तरफ आगे बढ़ते हैं। और मैं समझता हूं कि ये आज ये एयर एम्बुलेंस की सेवा ये मील का पत्थर साबित होगा, क्योंकि लगातार जब कई मरीज ऐसे थे जिनको हायर हम लोगों को संस्थानों में ले जाने की जरूरत पड़ रही थी और हम लोग माननीय मुख्यमंत्री जी के पास इस बातों को करते थे, तो उन्होंने तुरंत संज्ञान लिया। तो उनके उसी समय उनके मन में ये हुआ कि क्यों नहीं हम एक स्थायी रूप से भी अपने राज्य के लिए एक ऐसी व्यवस्था करें जिस व्यवस्था से लोग जो हैं मौत के काल से भी निकल पाएं। तो मैं बहुत बहुत साधुवाद धन्यवाद देता हूं।
वहीं कार्यक्रम के दौरान सी एम सोरेन ने कहा कि प्रदेश की स्वास्थ्य सेवाओं को लेकर कई तीखी टिप्पणियां की जाती हैं, लेकिन आज प्रदेश की स्वास्थ्य सेवाएं दुरुस्त हो रही हैं। सड़कों पर जहां एम्बुलेंस दौड़ती नजर आती है, तो वहीं पहाड़ी क्षेत्रों के लिए हमने बाइक एम्बुलेंस शुरू की है। रिम्स को लेकर कई खबरें छपती थी, हाईकोर्ट की तरफ से भी कई बार टिप्पणी की जाती थी, लेकिन आज रिम्स में भी अत्याधुनिक सुविधाएं वाले मशीन लगाए गए हैं। हमारे सामने बहुत चुनौतियां हैं, इससे लड़ने की जरूरत है।
स्वास्थ्य को लेकर कई टीका टिप्पणियां विभिन्न माध्यमों से होता रहता है। में हम लोगों ने सैकड़ों एम्बुलेंस सड़कों पर दौड़ा रखी है। आज हम लोगों ने सुदूर ग्रामीण क्षेत्र में जहां बड़ी गाड़ियां नहीं जा सकती हैं, पहाड़ के ऊपर, जंगलों की तराई पर, उसके लिए हम लोगों ने मोटरसाइकिल एम्बुलेंस सेवा भी देना प्रारंभ कर दिया है। रिम्स मेडिकल कॉलेज को लेकर कई बार अखबारों में कई अच्छी बुरी खबरें छपती हैं। कई बार कोर्ट भी संज्ञान लेती है, लेकिन आज उस रिम्स परिसर में भी हम लोगों ने दुनिया के बेहतरीन तकनीक उपयोग करने वाले मशीनों को इंस्टॉल किया है। इसमें आवश्यकता अनुसार जो पैसे नहीं भी दे सकता है उसको भी सरकार एयर एम्बुलेंस के माध्यम से ले जाने का, उसके लिए अच्छी स्वास्थ्य सेवा उपलब्ध कराएगी।
गौरतलब है कि एयर एम्बुलेंस का न्यूनतम किराया साढ़े तीन लाख रुपए है। ऐसे में सवाल ये कि क्या झारखंड जैसे गरीब राज्य में, जहां अधिकतर आबादी सामान्य से भी नीचे स्तर की है, ऐसे गरीब तबके के लोग को इस एयर एम्बुलेंस से क्या फायदा होगा? आखिर क्या सुविधा का गरीब तबका कैसे लाभ ले पाएगा? Bureau report, India voice. Siddharthnagar में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इक्यानवे एफ एम ट्रांसमीटर का उद्घाटन कर रेडियो स्टेशन का शुभारंभ किया। खबर पर ज्यादा जानकारी दे रहे हैं हमारे संवाददाता राकेश यादव।
सिद्धार्थनगर जिले में आकाशवाणी एफ एम रेडियो का आज उद्घाटन किया गया। वर्चुअली उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया है, जो कि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से आज इसका उद्घाटन हुआ। मुख्य अतिथि के रूप में सांसद जगदम्बिका पाल शामिल हुए और जो है ये प्रोग्राम नौगढ़ तहसील प्रांगण में किया गया, जिसमें भारी संख्या में लोग एफ एम को सुनते नजर आए। वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वर्चुअली इसका उद्घाटन किया, तो जिसको लेकर सिद्धार्थनगर जिले में भी आज इसका उद्घाटन किया गया, जो कि इसके माध्यम से एफ एम के माध्यम से लोग जो है सौ फ्रीक्वेंसी के माध्यम सौ एक सौ एक फ्रीक्वेंसी के माध्यम से इसको लोग देख सकते हैं और गाने सुन सकते हैं। मनोरंजन के जो भी उसमें सुविधाएं हैं सबको जो है एफ एम के माध्यम से नजर आएगी और देखने को मिलेगी। तो सांसद जगदम्बिका पाल ने आज इसका उद्घाटन किया नौगढ़ तहसील प्रांगण में, जिसमें भारी संख्या में कार्यकर्ता भी मौजूद रहे और लोग भी मौजूद रहे। सिद्धार्थनगर से राकेश यादव, Indiavoice.
और बुलेटिन फिलहाल वक्त तो चला एक छोटे से ब्रेक का, मिलते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद स्वागत है आप सभी का खबर दिनभर में। अब शुरुआत करते हैं अगली खबरों की। निकाय चुनाव के प्रचार प्रसार के लिए आज डिप्टी सी एम ब्रजेश पाठक कुशीनगर पहुंचे। इस दौरान क्या कुछ कहा बता रहे हैं संवाददाता अवधेश मल।
नगर निकाय के चुनाव में प्रत्याशियों को जिताने के लिए भाजपा के उप उप मुख्यमंत्री ब्रजेश पाठक आज कुशीनगर जनपद के कसिया में थे। बेनेट क्लब के परिसर में बोलते हुए उन्होंने जहां प्रत्याशियों को जिताने की अपील की, वहीं कांग्रेस, सपा और अन्य विरोधी दलों पर जमकर बरसे।
उन्होंने कहा कि कांग्रेस की सरकार में भ्रष्टाचार का बोलबाला था, कई मंत्री जेल किए गए। वहीं सपा और बसपा का बगैर नाम लिए उन्होंने कहा कि पूर्ववर्ती सरकारों में माफिया ए के सैंतालीस लेकर चला करते थे, जबकि आज की तारीख में या तो वे जेल में हैं या ऊपर चले गए। केंद्र सरकार केंद्र और प्रदेश सरकार की योजनाओं को जिक्र करते हुए कहा कि केंद्र सरकार ने धारा तीन सौ सत्तर हटा दी, मुस्लिम महिलाओं के लिए तीन तलाक का कानून बनाया। वहीं प्रदेश सरकार ने आयुष्मान योजना चलाकर तमाम तरह की गरीबों को सुविधाएं दी। कोविड काल में हर गरीब को राशन दिया गया। इस तरह तमाम योजनाओं का जिक्र करते हुए उन्होंने कहा कि रामलला मंदिर एक सपना था, विरोधी दल व्यंग किया करते थे कि भाजपा पर व्यंग करते थे, कहते थे कि मंदिर वहीं बनाएंगे लेकिन डेट नहीं बताएंगे, लेकिन भाजपा ने मंदिर बना दिया और डेट भी बता दिया, दो हज़ार चौबीस से पहले राम मंदिर बनकर तैयार हो जाएगा। Indiavoice के लिए कुशीनगर से अवधेश मल।
जालौन में गुरुवार देर रात को संदिग्ध परिस्थितियों में एक महिला की गोली लगने से मौत हो गई। क्या है पूरा मामला, बता रहे हैं हमारे संवाददाता विष्णु पांडे।
एक दिल दहलाने वाली घटना सामने आई है, जहां जालौन के उरई शहर के मोहल्ला गोपालगंज में गन सुसाइड से महिला की हत्या हो गई है। वहीं जैसे ही महिला की हत्या की सूचना स्थानीय लोगों व परिजनों के द्वारा पुलिस को दी गई है, तो सूचना मिलते ही मौके पर पहुंची पुलिस के द्वारा महिला के शव को कब्जे में लेते हुए पोस्टमार्टम की कार्रवाई कर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। वहीं जैसे ही महिला की गन से मौत की सूचना जालौन के पुलिस अधीक्षक डॉक्टर ईराज राजा को लगी, तो तत्काल घटनास्थल पर पहुंचे जालौन के पुलिस अधीक्षक डॉक्टर ईराज राजा ने फॉरेंसिक टीम के साथ पूरे पहलू पर जांच पड़ताल शुरू कर दी है। वहीं पुलिस अधीक्षक के द्वारा महिला की मौत की वजह परिजनों से भी पूछताछ की जा रही है, जिसके बाद पुलिस अधीक्षक जालौन डॉक्टर ईराज राजा के द्वारा बताया गया है कि महिला की गन से गोली लगने से मौत हो गई है, लेकिन अभी तक यह स्पष्ट नहीं हो पाया है कि महिला ने आत्महत्या की है या किसी ने उसकी हत्या की गई है, जिसको लेकर पुलिस पूरे पहलू में बारीकी से जांच कर रही है तथा पोस्टमार्टम रिपोर्ट आने का इंतजार कर रही है। वहीं जैसे ही पहलू के तथ्य सामने आएंगे उसके आधार पर कार्रवाई की जाएगी। फिलहाल पुलिस के द्वारा पूरे मामले की गहनता से जांच पड़ताल की जा रही है। वहीं पूरा मामला उरई कोतवाली क्षेत्र के मोहल्ला गोपालगंज का है, जहां गोपालगंज में रहने वाली एक महिला की लाइसेंसी बंदूक से गोली लगने से मौत हो गई है, जिसको लेकर पुलिस पूरे मामले की जांच पड़ताल में जुटी हुई है। वहीं अपने सहयोगी साथी के साथ विष्णु पांडे, Indiavoice, जालौन।
कासगंज में एक मामूली विवाद में गोली चली, जिससे एक बारह साल सा मासूम गंभीर रूप से घायल हो गया। क्या है पूरा मामला, इसकी जानकारी दे रहे हैं हमारे संवाददाता अशोक शर्मा।
गांव में एक प्रधान की दबंगई का मामला सामने आया है। जिस बहरनपुर गांव में मौनी बाबा आश्रम में चल रहे चार दिवसीय मेले में प्रधान के भाई सत्य हरेंद्र की किसी बात को लेकर गांव के लोगों से विवाद हुआ था। उसी विवाद के चलते हरेंद्र जो प्रधान है बहरनपुर गांव का, उसने अपने भाई की राइफल से अंधाधुंध फायरिंग की, जिसमें सचिन की पुत्री जिसकी उम्र बारह साल है उसके गोली लगी। गोली लगने के बाद घायल उसकी पुत्री को सी एच सी पटियाली लाया गया। गंभीर हालत देखते हुए कास, कासगंज जिला चिकित्सालय रेफर किया गया। लेकिन रेफर के बाद जब घटना उसकी हालत बहुत गंभीर थी, उसको देखते हुए कासगंज सी एस चिकित्सालय के डॉक्टर ने उसको अलीगढ़ मेडिकल के रेफर कर दिया। वहीं उसके प्रधान और दो अन्य लोगों के खिलाफ पटियाली कोतवाली में पुलिस ने मामला दर्ज कर दिया है। Indiavoice से अशोक शर्मा की रिपोर्ट।
मुरादाबाद में पुराने कपड़े के गोदाम में अज्ञात कारणों से आग लग गई। क्या है पूरी खबर, बता रहे हमारे संवाददाता शारिक सिद्दीकी।
मुरादाबाद जनपद के भोजपुर थाना इलाके के रानी नगला में स्क्रैप कपड़ों के गोदाम में संदिग्ध परिस्थितियों में आग लग गई। आग इतनी भयंकर थी कि दमकल विभाग की कई टीमें मौके पर पहुंची, जिनके द्वारा कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया गया। दरअसल हाल ही में कुछ दिन पहले भी कपड़े के गोदाम में आग लगी थी। उसके कुछ दिन बाद ये दूसरी घटना सामने आई है, जिसमें संदिग्ध परिस्थितियों में आग लगने से हड़कंप मच गया। कड़ी मशक्कत के बाद दमकल विभाग की टीम के द्वारा आग पर काबू पाया है। वहीं सूचना मिलते ही सी एफ ओ भी मौके पर पहुंचे थे, जिनके नेतृत्व में ये पूरा रेस्क्यू किया गया था। आग लगने के कारण काफी कपड़े जले हैं, जिससे व्यापारियों को नुकसान हुआ है। मुरादाबाद जनपद के भोजपुर थाना इलाके के रानी नगला की पूरी घटना।
सिविल वॉर झेल रहे सूडान से अब तक कुल एक हज़ार तीन सौ साठ भारतीय नागरिकों को देश वापस लाया जा चुका है। शुक्रवार को हमारे कुल सात सौ चौवन नागरिक भारत पहुंचे। इनमें से तीन सौ बासठ बेंगलुरु पहुंचे। इनमें से तीन सौ बावन भारतीय एयरफोर्स के कार्गो एयरक्राफ्ट सी सेवनटीन से नहीं पहुंचे। विदेश मंत्री जयशंकर ने सोशल मीडिया पर कहा, ऑपरेशन कावेरी के तहत तीन सौ बासठ भारतीय बेंगलुरु पहुंच चुके हैं। इन्हें सऊदी अरब के जिहाद से भारत लाया गया। वहां हमने ट्रांजिट कैंप बनाया है। और फिलहाल खबर दिनभर में इतना ही। बाकी खबरों के लिए आप बने रहिए Indiavoice के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।